नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल सत्य धर्म में। आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं, आपको आज ही इस पौधे को अपने घर पर लगा लेना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि इस पौधे को लगाने से मां लक्ष्मी का वास होता है। हालांकि इस पौधे को लगाने के भी कुछ नियम होते हैं, इसलिए आपको इन्हें जरूर जान लेना चाहिए। tulsi ka paudha बहुत ही पवित्र माना गया है और ऐसी मान्यता भी है कि इसमें विष्णु जी और मां लक्ष्मी का वास रहता है। इस पौधे का घर में लगाने से कई समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। इसे लगाने के कई नियम भी है, जैसे अगर आप इसे छत पर लगा देंगे तो सकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। ऐसा कहा जाता है कि रोजाना तुलसी की पूजा करने और वहां सुबह शाम दीपक लगाने से हमेशा बरकत आती रहती है। ऐसे में अगर आपके यहाँ tulsi ka paudha नहीं लगा है तो आप इसे लगा सकते हैं। वहीं अगर पहले से लगा हुआ है तो वास्तु के नियमों को जरूर जान लीजिए। अगर आप तुलसी के पौधे को गुरुवार के दिन लगाएंगे तो ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि ऐसी मान्यता भी है कि इस दिन tulsi ka paudha लगाने से विष्णु जी की कृपा आप पर बरसेगी। इसके अलावा आप इस पौधे को शनिवार के दिन भी लगा सकते हैं। ये दिन भी शुभ माना जाता है। अगर आप इस दिन tulsi ka paudha लगाएंगे तो आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि तुलसी के पौधे को उत्तर दिशा में लगाना चाहिए। अगर ऐसा करना संभव नहीं हो रहा है तो आप इसे ईशान कोण में भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा और आप धन के संकट से बचे रहेंगे। tulsi ka paudha कभी भी पूर्व दिशा की ओर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इससे आपके परिवार पर निगेटिव असर पड़ सकता है और आपके परिवार को व्यापार में नुकसान होने की आशंका भी रहती है। इस पौधे को दक्षिण या दक्षिण पश्चिम दिशा में भी नहीं लगाना चाहिए। तुलसी के पौधे को लगाने के कई नियम रहते हैं, ऐसे ही इसे आपको घर की छत पर नहीं लगाना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे अशुभ परिणाम भी मिल सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि छत का संबंध राहु से माना गया है, वहां पर पक्षी गंदगी भी करते हैं। ऐसे में आपको tulsi ka paudha यहाँ नहीं लगाना चाहिए।
एकादशी के दिन भी तुलसी को पानी नहीं देना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि देवी तुलसी का विवाह एकादशी के दिन विष्णु के एक रूप शालिग्राम से हुआ था। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देव उठानी एकादशी पर रीति रिवाजों के साथ दोनों की शादी हुई थी। देवी लक्ष्मी एकादशी का व्रत रखती हैं। लक तुलसी जी लक्ष्मी का रूप हैं। ऐसे में इस दिन अगर उन पर जल चढ़ते हैं तो उनका व्रत टूट जाता है और वे नाराज हो जाती हैं और धीरे धीरे पौधा सूखने लगता है। तुलसी पूजन कैसे करें? घर में तुलसी को होना बहुत ही शुभ होता है। साथ ही तुलसी पूजन से बहुत लाभ मिलते हैं। नियमित रूप से तुलसी जी को जल अर्पित किया जाता है, लेकिन धार्मिक ग्रंथों में रविवार और एकादशी के दिन जल अर्पित करने की मनाही होती है।